Hello everyone, welcome back to my channel Fun with Parrobbit. Today's video is all about how to teach your parrot to talk. तो इस वाले वीडियो में आपको पैरोट्स को कैसे बोलना सिखाना है, इसके मैं आपको पूरे स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगी कि आप अपने पैरोट को बोलना कैसे सिखा सकते हैं। तो वीडियो को आप बिना स्किप किए देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि पैरोट्स कितने महीने में बोलना स्टार्ट करते हैं और कितना जल्दी वो सीख जाते हैं। तो ये जब 4-5 महीने के होते हैं तभी से ये धीरे धीरे बोलना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे जैसे आप उनको बोलना सिखाते हैं वो उतना ही जल्दी सीख जाते हैं। तो लगभग 10 महीने के अंदर में ही वो सारी बातें अच्छे से बोलना सीख जाते हैं।
और TuTu की एज लगभग 1 ईयर है।
तो पैरोट्स को बोलना सिखाने के लिए सबसे पहले आपका पैरोट आपसे अच्छे से घुला मिला हो, आपके ऊपर ट्रस्ट करता हो, है ना, आपसे डरता ना हो। अगर अब वो आपसे डरता है तो आपकी बातों पे ध्यान नहीं देगा, लेकिन जब वो आपसे ऊपर ट्रस्ट करता है, आपसे अच्छे से घुल मिल के रहता है, आपके साथ खुश रहता है, तब वो आपकी बातों को ध्यान से सुनेगा। सेकंड है, जब भी आप अपने पैरोट को कुछ भी बोलना सिखाते हैं तो कभी भी आप बड़े वर्ड ना लें, हमेशा छोटे वर्ड से ही स्टार्ट करें। अगर आपका पैरोट कुछ भी बोलना नहीं जानता है तो सबसे पहले आप उसको मिट्ठू बोलना सिखाएं, है ना। जैसे कि आप मिट्ठू बोलना सिखा रहे हैं तो आप बार बार मिट्ठू मिट्ठू बोलिए। दिन भर में जितना हो सके आप उसको केवल मिट्ठू ही सुनाएं ताकि वो उस वर्ड को जल्दी से रट सके। जितने बार भी आप उससे बात करते हैं हर वर्ड में आपको मिट्ठू ऐड करना ही है, जिससे वो और जल्दी सीख जाए। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि मैं एक ही वर्ड को बार बार दोहरा के उसके सामने बोल रही थी, तो वो भी धीरे धीरे रिप्लाई कर रही थी उस वर्ड का।
जब आप पैरोट्स को बोलना सिखाते हैं और वो आपको रिप्लाई देना स्टार्ट कर देते हैं तो आप किसी भी चीज़ को उनको खाने के लिए दे सकते हैं, ताकि उनको अच्छा लगे कि वो भी सोचे कि हम जब बोलते हैं तो हमको कुछ खाने के लिए मिलता है, तो वो आपको और ज़्यादा रिप्लाई करेंगे और आपकी बातों को ध्यान से सुनेंगे कि आप क्या बोल रहे हैं। आप उसको खाने के लिए सीड्स दे सकते हैं या फिर ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी दे सकते हैं। और उसको खेलने के लिए आप कुछ भी चीज़ दे सकते हैं जो चीज़ उसको खेलना पसंद है।
कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिसको पैरोट्स गुस्से में ही ज़्यादा बोलते हैं, जैसे कि पापा वर्ड को वो अच्छे से बोल नहीं पाते हैं ना, तो वो जब गुस्सा करते हैं तो पापा वर्ड उनको अच्छे से बोलते बनता है। तो आप उनको कभी कभी गुस्सा भी दिला के पापा वर्ड सिखा सकते हैं। जैसे कि इसमें ये बॉल को देख के थोड़ा सा गुस्सा करती है ना, तो ये बॉल को देख के पापा बोल रही थी।
Mayo Mishthi भी ऐसे ही गुस्सा करके ही पापा वर्ड बोलना सीखे हैं, तो इसीलिए मैं इसको भी ट्राई कर रही थी कि ये भी पापा बोलना सीख जाए, और ये एक ही बार में पापा बोलना सीख गई। थर्ड है, पैरोट को बच्चे काफ़ी पसंद आते हैं, बच्चों के साथ ये बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं। तो जो बच्चे बोलते हैं तो ये रिप्लाई भी बहुत जल्दी करते हैं। तो जितना हो सके आप उनसे बच्चों के जैसे बातें करें, है ना, या फिर आपके घर पे बच्चे हैं तो आप बच्चों को बोले कि पैरोट के साथ बोलते रहें, तो वो इससे भी काफ़ी जल्दी बोलना सीख जाते हैं। और कुछ पैरोट काफ़ी छुपे रुस्तम होते हैं, मतलब कि वो अकेले ही ज़्यादा बोलना पसंद करते हैं, जैसे कि कोई नहीं दिखता है उनको तब तो वो बहुत ज़्यादा बोलते हैं, लेकिन किसी को वहाँ से वो चलते ही देख लेते हैं या फिर कोई उसको छुप के देखता है तो भी वो देख लेते हैं, तो वो उनको देखने लग जाता है, एकदम चुप हो जाते हैं ऐसे में। तो आप उनको बोलने दें, जब आप वो अकेले बोल रहे हैं तो उनको बोलने दें, जितना हो सकता है उनको एकदम शांत छोड़ दें। और कुछ पैरोट ऐसे भी होते हैं जिनको केज में रह के भी बोलना काफ़ी अच्छा लगता है, जैसे कि उनको आप बाहर निकाल दोगे तो वो शांत चुपचाप से बैठ जाएंगे, हर एक चीज़ को देखने लग जाएंगे, लेकिन जैसे ही आप उनको केज में डाल देंगे तो वो वापस से बोलना भी स्टार्ट कर देते हैं। जिनके पैरोट केवल केज में ही बोलते हैं तो आप कोशिश करिएगा कि आप अपने पैरोट को बाहर में ही रखें और बाहर में ही उनको बोलना सिखाएं। और TuTu को बॉल के साथ खेलना काफ़ी ज़्यादा पसंद है, इसीलिए वो दिन भर बॉल के साथ खेलते रहती है, ऐसे हमेशा घूमते रहती है ये। इसको हम केज में ज़्यादा रखते नहीं हैं, इसको सिर्फ हम रात में ही केज में रखते हैं, या तो घर में मान लो कोई है नहीं तब ये केज में रहती है, बाकी जब हम घर पे रहते हैं तब ये हमेशा खुला ही रहती है। और जब आप एक वर्ड पैरोट को सिखा दिए हैं, जैसे कि मिट्ठू बोलना सिखा दिए हैं, है ना, तो जब आप मिट्ठू बोलते हैं तो पैरोट भी आपको रिप्लाई करते हैं मिट्ठू करके। तो बार बार ऐसा ही होता है, तो आप बीच में कुछ दूसरा वर्ड ला दीजिए, जैसे कि नाम वगैरह है आप वही ला दीजिए। तो इससे भी पैरोट क्या करते हैं कि हाँ सोचते हैं कि नया वर्ड कहाँ से आ गया, तो इसको भी वो धीरे धीरे फिर बोलने का कोशिश करते हैं। बार बार ऐसे ही वो कुछ दूसरा भी बोलेंगे तो भी चलेगा, कम से कम बोलना तो सीख जाएंगे।
और आप अपने पैरोट्स को टॉकिंग पैरोट्स के वीडियोस भी दिखा सकते हैं। मेरे चैनल में भी बहुत सारे वीडियोस टॉकिंग पैरोट के डले हुए हैं, आप उनको भी दिखा सकते हैं, जिससे आपके पैरोट और जल्दी बोलना सीखेंगे। क्योंकि पैरोट्स के बोलने का तरीका अलग होता है ना, तो वो जल्दी सीख जाते हैं उसको भी।
मैं टॉकिंग पैरोट्स के वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वहां जाके देख सकते हैं।
और सबसे मेन पॉइंट ये है कि जब आपके पैरोट किसी भी वर्ड को बोलना सीख जाए तो आपको उस वर्ड को बीच बीच में दोहराते भी रहना है। ऐसा नहीं है कि हाँ मेरा पैरोट तो अब बोलना सीख गया तो मैं उस वर्ड को बोलूँ ही ना। तो आपको जो वर्ड पैरोट सीख गया है आपको उस वर्ड को भी बीच बीच में दोहराते रहना है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching this video guys.